10 साल के लंबे इंतजार के बाद बॉलिवुड एक्टरेस जिया खान के सुसाइट केस पर कोड का फैसला आया है एक्टर सूरज पंचोली को इस केस में बरीकर दिया गया है और एक्टर ने 10 सालों के बाद ली है राहत की सांस सूरज ने हाल इमेक लीडिंग पोर्टल को इंटिव्यू दिया है जिसमें उन्होंने जिया खान के बारे में धमाकेदार खुलासे किये हैं उन्होंने कहा मैंने उसे फेस्बुक पर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी वो सुन्दा लड़की थी और जिन्होंने फिल्मे की थी उन्होंने एक साल बाद मुझे जवाब दिया और हम दोस्त बन गए मैं जिया के साथ सिर्फ पांच महिने की ही रिलेशन्शिप में रहा मुझे नहीं पता था कि वो किस दर्ट से गुजर रही है उसे boyfriend नहीं परिवार के साथ की जरूरत थी वो उनका साथ चाती थी वो चाती थी कि वो उसे समझें जिया के पास अपने फैमिली को सपोर्ट करने का बहुत प्रेशर था उसके दो सौतेली बहने थी उसकी मा और उनका पार्टनर परिवार में वो अकेली कमाने वाली थी और वो जो भी काम उन्हें मिल रहा था वो काफी नहीं था मुझे उसकी सिचुएशन का उस वक्त तक अंदाजा नहीं था मैं उस वक्त महज 20 साल का था लेकिन मैंने उनकी मा को बताया था कि वो डिप्रेस हैं और उन्हें प्यार की जरूरत है उस वक्त मेंटल हेल्थ के बारे में कोई बात नहीं करता था उसके पास कोई emotional support नहीं था उसके पास सिर्फ मैं था जब मैं शुरू में जिया खान से मिला तो उस वक्त हम रिष्टे में भी नहीं थे उस वक्त भी उन्होंने अपना हाथ काट कर मरने की कोशिश की थी ये साल 2012 की बात है मैंने राबिया जी को फोन लगाया वो लंडन में थी उन्होंने कहा कि वो अगली फ्लाइट लेकर मुंबई आती है मगर वो कई महीनों बाद आई थी क्या ये एक पेरेंट और बच्चे के रिष्टे में नॉमल है उस वक्त मैं उनके साथ मुश्किल के वक्त में रहा था इसके बाद हमें प्यार हुआ वो एक खुबसूरत इंसान थी लेकिन मेरे अकेले का प्यार उनके ले काफी नहीं था उसे परिवार की प्यार की जरूरत थी मैं कोट में बहुत कुछ कह सकता था लेकिन मैं ऐसा नहीं किया क्यूंकि मैं परिवार को शान्ती में रखना चाता था लेकिन सिर्फ मुझे दोश देने से कुछ नहीं होगा इतना ही नहीं सूरज पंचोली ने इस एंटरव्यू में जिया खान के सुसाइड लेटर के बारे में भी बात की थी